स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर थर्टी नाइन, जो कि क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए विषय आपका हिंदी है, जिसमें हम रचनात्मक लेखन संवाद के बारे में पढ़ेंगे, जिसकी डेट आपको 8 अक्टूबर 2021 दे रखी है। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, पाठ्य पुस्तक की पढ़ाई के साथ साथ रचनात्मक लेखन का भी अपना महत्व है। आइए आज की कार्यपत्रक के माध्यम से हम रचनात्मक लेखन के एक घटक संवाद लेखन पर चर्चा एवं संवाद अभ्यास करेंगे। तो रचनात्मक लेखन का एक घटक हम पढ़ेंगे संवाद लेखन। जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच की बातचीत को लिपिबद्ध किया जाता है तो वह संवाद लेखन कहलाता है। कहानी, उपन्यास, नाटक, एकांकी आदि में संवाद के माध्यम से ही कथा वस्तु का विस्तार होता है। संवाद लेखन की विशेषताएँ क्या होती हैं? संवाद छोटे, सहज तथा स्वाभाविक हो। संवादों में रोचकता एवं सरसता हो। संवाद जिस विषय या स्थिति के संबंध में हो उसे क्रमशः स्पष्ट करने वाले हों। मुहावरे तथा लोकोक्तियों के प्रयोग से संवादों में सजीवता आती है। इसकी भाषा सरल होती है, स्वाभाविक होती है और बोलचाल के निकट हो। संवाद पात्रों की सामाजिक स्थिति के अनुकूल हो, अर्थात अनपढ़ और शिक्षित पात्रों के संवाद में अंतर दिखना चाहिए। अब उदाहरण के लिए आइए दो लोगों, हामिद और दुकानदार के बीच इस संवाद के माध्यम से संवाद लेखन को समझने का प्रयास करते हैं। तो जो हामिद है वो पूछता है, ये संवाद, ये चिमटा कितने का है? तो ये हामिद जो है हमारा दुकानदार से पूछता है, ये चिमटा कितने का है? तो दुकानदार कहते हैं ये तुम्हारे काम का नहीं है जी। हामिद कहता है बिकाऊ है या नहीं? दुकानदार कहता है बिकाऊ नहीं है और ये यहाँ क्यों लाद लाए हैं? हामिद कहते हैं तो बताते क्यों नहीं के पैसे का है? दुकानदार कहता है छः पैसे लगेंगे। हामिद कहता है ठीक बताओ। दुकानदार कहता है ठीक ठाक जो ठीक ठीक पाँच पैसे लगेंगे, लेना हो तो लो नहीं तो चलते बनो। तो हामिद कहता है तीन पैसे लोगे? ये इसमें संवाद होता है। आपने ऊपर संवाद लेखन का एक उदाहरण देखा। जब आप निम्न दो स्थितियों और पात्रों के अनुसार संवाद लिखने का प्रयास कर कीते हैं तो लेखन का प्रयास कीजिए। पहला प्रश्न आपको देखा है, आप आपके विद्यालय आंशिक रूप से खुल रहे हैं, यानी आप थोड़ा जाते हैं ना स्कूल जाते हैं, एक दिन जाते हैं एक दिन जाते हैं, ऐसे स्कूल जा रहे हैं आप। आपके दो मित्र अलका और दिखाकर, आपके दो मित्र हैं अलका और दिवाकर के बीच ऑनलाइन कक्षा और विद्यालयों में होने वाली कक्षाओं के बीच के अंतर पर आधारित बातचीत को संवाद के रूप में लिखिए। यानी आपके दो दोस्त हैं, एक का नाम है अलका, एक का नाम है दिवाकर, ऐसे मान लेना आपको, और उनके बीच में आपको संवाद बताना है ऑनलाइन क्लासेस के बीच में और ऑफलाइन क्लासेस, यानी आप स्कूल जा रहे हैं और ऑनलाइन क्लास अटेंड करते थे, उसके बीच में आपको संवाद लिखना है। तो आपको, आप यहाँ से लिखेंगे, अलका कहती है, दिवाकर तुम्हें ऑनलाइन पढ़ने में मज़ा आ रहा है? दिवाकर दिवाकर कहता है, सच कहूँ तो अलका, मुझे ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा। अलका कहती है, मुझे तो बहुत परेशानी हो रही है। दिवाकर कहता है, क्यों, क्या हुआ? अलका कहती है, घर में सिग्नल ही ठीक से नहीं रहते, मैं कक्षा ठीक से नहीं लगा पाती। तो दिवाकर कहते हैं हाँ यार, नेटवर्क की बहुत प्रॉब्लम रहती है। अलका कहती है, सच बताऊँ तो मुझे कुछ समझ नहीं आता, स्कूल ही अच्छा है। दिवाकर कहता है, ऑनलाइन क्लास में बहुत ही शोर बच्चे बहुत शोर करते हैं, मैम क्या पढ़ा रही हैं कुछ समझ में नहीं आता क्योंकि कोई भी माइक ऑफ नहीं रखता है। अलका, वही तो। देव, काश सब कुछ पहले जैसा हो जाए और इस ऑनलाइन कक्षा से पीछा छूटे। दिवाकर यानी देव, देव उसने शॉर्ट फॉर्म में बताया। दिवाकर कहता है, स्कूल की मस्ती और स्कूल की पढ़ाई ही अच्छी है। तो ये संवाद हो जाएगा। आगे आपको दूसरा प्रश्न दे रखा है, आप अपने परि परिवारजन के साथ सब्जी की दुकान पर गए हैं। परिवारजन और दुकानदार के बीच होने वाली बातचीत को संवाद के रूप में लिखिए। तो आप इसे करेंगे। परिवारजन में हम अपनी माँ महिला को ले लेते हैं, महिला यानी माँ को ले लेते हैं। भैया कुछ सब्जी चाहिए। दुकानदार कहता है, बहन जी बताइए क्या क्या दूँ? महिला यानी माँ कहती है, तुम्हारी दुकान में कौन सी सब्जी सस्ती है? दुकानदार कहता है, बहन जी आजकल सारी सब्जियाँ महंगी हो रही हैं, वैसे भी बरसात के मौसम में सब्जियाँ महंगी हो जाती है। तो महिला कहती है, भैया तुम तो हर मौसम में लूटते रहते हो, चलो एक किलो आलू एक किलो प्याज दे देना, कितने हुए? दुकानदार कहता है, एक सौ बीस रुपये। महिला कहती है, अरे तुम तो दिन में ही लूट रहे हो, इतनी महंगाई तो नहीं है। दुकानदार कहता है, ठीक लगा लूँगा, बताइए और क्या क्या दूँ? तो महिला कहती है, एक किलो गोभी, एक किलो बैंगन, आधा किलो मूली दे देना। अब बताओ पैसे। दुकानदार कहता है, अब आप कुल दो सौ सत्तर रुपये दे दो। महिला कहती है, इतना नहीं, आप दो सौ पचास रुपये ले लो और धनिया मिर्च अदरक भी डाल देना। दुकानदार कहता है, नहीं बहन जी इतना भी नहीं दे सकता, आप दो सौ साठ रुपये दे दो। महिला कहती है, तुम लोग सस्ती खरीद कर महंगा बेचते हो। दुकानदार कहता है, बहन जी इस महंगाई में पेट पालना मुश्किल हो रहा है, आप सबके सहारे जी रहा हूँ। तो ये संवाद हो जाएगा एक परिवारजन यानी महिला और दुकानदार के बीच में, यानी सब्जी वाले के बीच में। तो आप इसे लिख लेंगे। आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको संवाद पढ़ने में अच्छे से मज़ा आया होगा। दो लोगों के बीच में बात करना, उसे कैसे स्वाभाविक तौर से होता है, तो वो आपको अच्छे से समझ आ गए होगा। और आप भी इसकी लिखने की प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा और अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं इसका आंसर। आपको अलग से कोई कंजर्वेशन आती है तो आप वो भी लिख सकते हैं। तो आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बाद आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हर वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहे। Thanks for watching video, bye bye guys.